तीन बटा पाँच को दशमलव संख्या यानी कि डेसिमल के रूप में लिखें और मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को पॉज करके इस प्रश्न को स्वयं हल करें। इसके लिए मैं आपको एक सुझाव दे देता हूँ। इस भिन्न यानी कि फ्रैक्शन का हर यानी कि डिनोमिनेटर पाँच है। अगर हम हर को दस में बदल दें तो इसे हल करना आसान हो जाएगा। अब हम इस भिन्न को इस तरह से दोबारा लिख लेते हैं ताकि इसका हर यानी कि डिनोमिनेटर दस हो जाए। लेकिन पहले इसे चित्र द्वारा समझ लेते हैं। तो मान लीजिए ये एक बटा पाँच है, ये दो बटा पाँच है, ये तीन बटा पाँच है और ये चार बटा पाँच है और ये पाँच बटा पाँच है या एक पूर्ण इकाई यानी कि होल है। हमें तीन बटा पाँच को पता करना है, इसलिए हम पाँच में से तीन हिस्सों में रंग भर लेते हैं। ये एक बटा पाँच है, ये दो बटा पाँच है और ये तीन बटा पाँच है। तो इस तरह हमने पाँच में से तीन हिस्सों में रंग भर लिया है, लेकिन हम तीन बटा पाँच को एक बटा दस या टेंस के रूप में किस प्रकार लिख सकते हैं? इसके लिए हम पूरी इकाई यानी कि होल को एक बटा दस में विभाजित कर लेते हैं और इस पूरी इकाई को एक बटा दस में बदलने का सबसे आसान तरीका यह है कि प्रत्येक एक बटा पाँच को दो बटा दस में बदल दिया जाए। तो ऐसा करने पर यहाँ कुल हिस्सों की संख्या दुगनी हो जाएगी, यानी कि आप ऐसा भी कह सकते हैं कि हम इन पाँच हिस्सों को दो से गुणा कर रहे हैं। तो ये हो गए दस हिस्से। प्रत्येक हिस्सा एक बटा दस को प्रदर्शित करता है और ये तीन हिस्से भी दुगने हो गए हैं। ये रंगीन हिस्से भी पहले से दुगने हो गए हैं, यानी कि हमने इन्हें भी दो से गुणा किया है। ध्यान दीजिए, यहाँ हमने अभी अभी अंश यानी कि न्यूमरेटर और हर यानी कि डिनोमिनेटर को दो से गुणा किया है। उम्मीद है आप इस विचार को समझ पाए होंगे। हमने यहाँ प्रत्येक एक बटा पाँच को दुगना कर दिया है, इसलिए प्रत्येक एक बटा पाँच अब दो बटा दस को प्रदर्शित करता है। ये एक बटा दस है, ये एक बटा दस है और ये भी एक बटा दस है, यानी कि इनमें से प्रत्येक हिस्सा एक बटा दस को प्रदर्शित करता है। और इसी तरह इन तीन हिस्सों में से प्रत्येक हिस्सा दुगना हो गया है, इसलिए ये तीन बटा पाँच अब छह बटा दस में बदल गया है। हम इसे लिख लेते हैं, ये छह बटा दस के समान है, लेकिन ये रोचक क्यों है? आप छह बटा दस को छह गुणा एक बटा दस के रूप में लिख सकते हैं। छह गुणा एक बटा दस। ये छह बटा दस या छह गुणा एक बटा दस को प्रदर्शित करने का एक और तरीका है। हम छह बटा दस को दशमलव संख्या यानी कि डेसिमल के रूप में लिख सकते हैं। तो दशमलव के रूप में लिखने पर यह हो जाएगा शून्य दशमलव दशमलव के दाईं ओर दशांश स्थान यानी कि टेंस प्लेस है। ये इकाई यानी कि वंस है और ये दशांश स्थान यानी कि टेंस प्लेस है। तो यहाँ पर कुल कितने दशांश है? यहाँ पर छह दशांश है, इसलिए हम इसे शून्य दशमलव छह लिख सकते हैं। अब ये दशमलव संख्या यानी कि डेसिमल के रूप में है, हम इसे लिख लेते हैं। ये शून्य दशमलव छह के समान है। तो इस प्रकार हमने भिन्न यानी कि फ्रैक्शन को दशमलव संख्या यानी कि डेसिमल में बदल लिया है। शून्य दशमलव छह छह बटा दस के समान है, जिसे हम तीन बटा पांच भी लिख सकते हैं।